तो दोस्तों, आज अगस्त की दो तारीख है और आज के इस छोटी सी वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करने वाला हूँ कुछ एक बहुत ही खूबसूरत से पौधों के नाम जो कि आप बहुत आसानी के साथ केवल चार से छः इंच के गमलों में या कह लीजिए छोटे छोटे गमलों में बहुत आसानी के साथ ग्रो कर पाएँगे। ख़ास तौर पर इन पौधों की देखभाल बहुत कम रहेगी, इनको रिपोर्ट आपको बार बार नहीं करना पड़ेगा और इनको एक जगह से दूसरी जगह पर प्लेस करना बहुत आसान रहेगा। तो कौन से ये पौधे हैं, क्या इनके नाम हैं, इनको आप छोटी जगह में या कम जगह में, छोटे गमलों में बहुत ईजिली ग्रो कर सकते हैं। चलिए आज की वीडियो में जानते हैं, वीडियो की स्टार्ट करते हैं और देता हूँ आपको सारी जानकारी। सबसे पहला जो नंबर एक पौधा है दोस्तों, ये विंका या सदाबहार का पौधा है। विंका की ये जो आप देख रहे हैं, ये देसी वाली वैरायटी, आप इसकी देसी या हाइब्रिड दोनों वैरायटीज़ को ईजिली छोटे गमलों में ग्रो कर सकते हैं। केवल चार से छः इंच गमलों में सालों साल ये पौधे ग्रो हो जाते हैं, कोई इनको बार बार रिपोर्टिंग की या देखभाल की ज़रूरत नहीं पड़ती। उसके बाद नंबर दो पर जो ये पौधा है दोस्तों, ये कार्नेशन फ्लावरिंग प्लांट है। कार्नेशन वैसे तो कहने को एक विंटर फ्लावरिंग प्लांट रहता है, ये विंटर सीजन में अच्छे से ग्रो करता है, लेकिन एक्चुअल में ये जो पौधा रहता है दोस्तों, ये परमानेंट फ्लावरिंग प्लांट है, ये परमानेंट फूल देता रहता है। अभी जैसे कि मानसून का समय है या गर्मी का समय है, तो ये देखिए मेरा ये सर्दी का पौधा अभी तक बहुत अच्छे से ग्रो कर रहा है। हालाँकि हमारे यहाँ पर गर्मियों में जो टेम्परेचर है वो लगभग 45 डिग्री चला जाता है। तो कार्नेशन को आप बहुत आसानी के साथ इस तरह से छोटे गमलों में ग्रो कर सकते हैं, बहुत अच्छा आपको रिजल्ट मिलेगा। साल भर ये पौधा फ्लावरिंग करेगा, लेकिन सर्दी में इसके जो फ्लावर्स हैं वो बहुत अच्छे से निकल कर आएँगे। नंबर तीन पर जो शेयर कर रहा हूँ दोस्तों, ये भी एक परमानेंट फ्लावरिंग प्लांट की लिस्ट में है, लेकिन ये विंटर सीजन में इजीली नर्सरी पर अवेलेबल रहता है। इसको डायंथस बोलते हैं। डायंथस भी विंटर सीजन में आप ग्रो कर सकते हैं, नर्सरी पर अवेलेबल रहेगा, या अभी मानसून के बाद इस पौधे को ग्रो कर लीजिए। लेकिन अगर बात करूँ, देखिए मेरे पास इसके दो पौधे हैं और ये दोनों के दोनों लास्ट ईयर के प्लांट्स हैं। अभी इनमें बहुत से जो सीड्स हैं वो बनने लगे हैं, लेकिन इन पौधों की मैं सीड्स को अभी हार्वेस्ट नहीं करूँगा, इन सभी को कट कर दूँगा और ये पौधा बहुत आसानी के साथ नेक्स्ट ईयर के लिए चलता जाएगा। तो आप इस पौधे को ग्रो कर सकते हैं, बहुत ईजी टू केयर है, लेस मेंटेनेंस का ये पौधा रहता है। नेक्स्ट जो पौधा है दोस्तों, ये रेड टेल कैक्टस है। कैक्टस की एक ये बहुत खूबसूरत सी वैरायटी है, ये फ्लावरिंग कैक्टस की लिस्ट में आता है। रेड टेल के नाम से इजीली आपको ये मिल भी जाएगा नर्सरीज पर। इसको अगर आप सर्च कीजिएगा, कुछ इसको फिंगर कैक्टस भी बोल देते हैं। इसकी जो इस तरह से लीव्स हैं या स्टेम्स हैं लंबी लंबी रहती हैं, लेकिन इसके जो फ्लावर्स हैं वो देखने में बहुत ज़्यादा खूबसूरत। तो इन पौधों को कोई बड़े गमले की रिक्वायरमेंट नहीं रहती, सालों साल ये छोटे गमलों में बहुत ईजिली ग्रो कर जाते हैं।
अगला जो पौधा है दोस्तों, ये यूफोर्बिया मिली या क्राउन ऑफ थोन्स का पौधा है। ये जो आप देख रहे हैं इसकी ये ड्वार्फ वाली वैरायटी है। इसमें फ्लावर का जो साइज़ है वो बहुत छोटा रहता है, लीफ का साइज़ भी छोटा रहता है। तो इस पौधे में खासियत रहती है, ये सेमी शेड में बहुत अच्छे से ग्रो करता है और साल भर फ्लावरिंग करता है। पूरा साल इसमें इस तरह से आपको जो बहुत सी हालाँकि कलर ऑप्शंस रहती हैं इसके फ्लावर के अंदर, इस तरह से इसके फ्लावर्स जो हैं वो देखने को मिलते हैं। तो इन पौधों को आप छोटे गमलों में ग्रो कीजिए, ईजिली ग्रो कर जाते हैं। रूट्स इनकी बहुत शैलो रहती हैं, छोटी रहती हैं, बार बार रीपॉटिंग की या कोई fertilizer की आपसे डिमांड नहीं करते। नेक्स्ट अगर बात करूँ दोस्तों, ये जिनसेंग फाइकस है। अब ये फाइकस की जो वैरायटी है ये बॉन्जाई के लिए परफेक्ट रहती है और ये रेडी जो प्लांट्स हैं नर्सरीज पर भी अवेलेबल रहते हैं। तो जिनसेंग फाइकस कुछ इस तरह से इसका रूट स्टॉक रहता है, इस तरह से इसकी जो शेप है वो देखने को मिलती है। ईजिली नर्सरी पर आपको ये मिल जाता है। तो इसको आप शैलो पोट में, छोटे गमलों में ग्रो कीजिए। कुछ दो से तीन साल में एक बार इस पौधे को रिपोर्ट कीजिए, बहुत ईजिली ये ग्रो कर जाता है। हालांकि इन सब पर मेरी जो केयर की वीडियोस हैं वो अवेलेबल है, लेकिन अगर बात करूँ इनकी देखभाल की तो एक्चुअल में कोई बहुत इनको देखभाल की रिक्वायरमेंट नहीं रहती। केवल सेमी शेड एरिया दीजिए, वो इनके लिए परफेक्ट रहता है। नेक्स्ट जो ऑप्शन है दोस्तों, ये माइक्रो मिनी कामनी की है, जिसको टेबल कामनी भी बोलते हैं। अब टेबल कामनी जैसे कि ये नाम से ही पता चलता है कि ये टेबल के ऊपर रखने के लिए परफेक्ट ऑप्शन है। लेकिन हालांकि कहूँगा अगर आप इस पौधे से फ्लावरिंग चाहते हैं, क्योंकि ये फ्लावरिंग प्लांट की लिस्ट में आता है, तो इसको थोड़ा सा ऐसी जगह पर प्लेस करना जहाँ पर इसको डायरेक्ट सनलाइट मिले। बात करूँ, देखिए मैंने इस तरह से इसके जो मैच्योर मेरे पुराने पौधे भी हैं उनको केवल इस तरह से पाँच इंच के गमलों में ग्रो किया है। तो ऐसे गमलों के लिए ये बहुत बढ़िया रहती है, ऐसे गमलों में अच्छे से ग्रो करती है। छोटा गमला दीजिए, ओवर वाटरिंग वैसे भी इन पौधों को पसंद नहीं रहती, लिमिटेड वाटर दीजिए, पानी लिमिटेड दीजिए, तो ये बहुत बढ़िया से ग्रो करेंगे। नेक्स्ट अगर ऑप्शन की बात करूं तो दोस्तों ये एक हार्डी सकुलेंट प्लांट की ऑप्शन है। अगर हार्डी सकुलेंट की बात की जाए तो हवर्थिया की जो वैरायटीज़ रहती हैं ये बहुत हार्डी रहती हैं। ये गर्मी सर्दी, सर्दी से गर्मी बहुत ईजिली जो टेम्परेचर को है वो टॉलरेट कर जाती हैं। ये जो आप देख रहे हैं ये जेब्रा हवर्थिया इसको बोलते हैं। इस तरह से इसमें कुछ लाइंस रहती हैं जैसे जेब्रा के अंदर रहती हैं और ख़ुद ब खुद ये पौधे प्रोपगेट होते रहते हैं, नीचे से मल्टीप्लाई करते रहते हैं। तो इन पौधों की केयर करना भी बहुत आसान रहता है। इनको सेमी शेड एरिया दीजिए या फिर जहां पर इनको सुबह की कुछ तीन चार घंटे की डायरेक्ट सनलाइट मिले वहां पर ये तेज़ी से ग्रो करते हैं और मल्टीप्लाई भी होते हैं। तो इनको कोई बड़े पोट की आवश्यकता नहीं रहती, छोटे गमलों में कई सालों तक ये बहुत ईजिली ग्रो करते रहते हैं। अगली जो ऑप्शन रहती है दोस्तों, ये भी एक बहुत खूबसूरत सा पौधा है। इसको अर्थ स्टार बोलते हैं या क्रिप्टेंथस बोलते हैं। क्रिप्टेंथस का ये पौधा भी बहुत ईजिली नर्सरी पर अवेलेबल रहता है। जो इसमें दूसरी खासियत रहती है, ये देखिएगा, ये मेरा जो पौधा है पिछले एक साल से बिल्कुल छोटे से गमले में प्लेस है और बहुत अच्छे से ग्रोथ कर रहा है।
तो ये बहुत छोटे गमलों में इजीली मल्टीप्लाई भी कर जाते हैं, इनके जो बेबी प्लांट्स हैं वो भी निकल कर आते हैं, बहुत से मल्टीपल कलर ऑप्शंस में भी अवेलेबल रहते हैं। क्रिप्टेंथस की ऑप्शन बहुत खास रहती है, कम जगह के लिए ये पौधा परफेक्ट है, बहुत ईजिली ये ग्रो करता है, बहुत कम देखभाल में ग्रो करता है। नेक्स्ट अगर बात करूँ जो बहुत खूबसूरत सी ऑप्शन रहती है दोस्तों, ये फिलोडेंड्रॉन के पौधे की रहती है। ये जो आप देख रहे हैं इसको फिलोडेंड्रॉन एटम बोलते हैं। इसकी जो खासियत है, इसकी जो लीव्स हैं वो रफल्ड रहती हैं, कुछ इसको रफल्ड फिलोडेंड्रॉन भी बोलते हैं। तो इसकी लीव्स इस तरह से मुड़ी मुड़ी सी रहती हैं। ये परफेक्ट ऑप्शन है सेमी शेड के लिए, बहुत हार्डी एक प्लांट की ऑप्शन है। मल्टीप्लाई करना इसको बहुत आसान रहता है। ये देखिएगा केवल एक तीन या चार इंच के गमले के अंदर इसको ग्रो किया गया है और ये लंबे समय से मेरे पास है। तो इसी तरह से इसी पौधे में ये धीरे धीरे अब मल्टीप्लाई भी होने लगा है। कोई बहुत बड़ा इसको गमला नहीं दिया, कोई ज़्यादा देखभाल नहीं की गई इस पौधे की। अगर आप इसकी ज़्यादा ग्रोथ चाहते हैं तो इस तरह से तीन इंच से निकाल कर इसको कुछ पाँच या छः इंच के गमले में रिपोर्ट कर दीजिए, वो इनके लिए सफिशेंट रहता है। छोटे गमलों में अगर सुंदर या हार्डी पौधों की बात चलिए जो बहुत कम जगह में प्रोपोगेट कर जाएं, तो ये सेंसिवेरिया कैसे पीछे रह सकता है। ये जो आप देख रहे हैं दोस्तों, ये स्नेक प्लांट या सेंसेवेरिया की ड्वार्फ वाली वैरायटी है। इसकी हालांकि जो बड़ी वैरायटीज़ हैं वो भी बहुत ईजिली छोटे-छोटे गमलों में ग्रो कर जाती हैं। और खासियत है ये देखिए, इस तरह से बहुत से अपने जो बेबी प्लांट्स हैं या पप्स हैं वो नीचे से प्रोड्यूस भी करती रहती हैं। अगर आप इनका अच्छा वेरिएशन चाहते हैं, अच्छा आप इनका ग्रोथ रेट चाहते हैं, तो आपको जो एक काम करना होगा, इन पौधों को ऐसी जगह पर प्लेस करना जहां पर इनको सुबह की धूप मिले, तो वहाँ पर इनका वेरिएशन बहुत अच्छे से निकल कर आएगा, इनका ग्रोथ रेट जो है वो बहुत फास्ट रहेगा। इसके अलावा इन पौधों को कोई खास fertilizer की रिक्वायरमेंट नहीं रहती। अगला जो ये पौधा देख रहे हैं दोस्तों, ये बहुत ही खास एक बॉन्जाई के लिए पौधा रहता है। ये जो आप देख रहे हैं ये प्रेमना माइक्रोफिला, इसको प्रेमना का पौधा के नाम से ये कॉमनली नो जाना जाता है। बहुत ईजिली ये नर्सरी पर कह सकता हूँ अवेलेबल तो नहीं रहता, लेकिन आपको सर्च करना पड़ता है। तो प्रेमना में दो तरह की वैरायटीज़ रहती हैं। तो ये देखिए, ये वेरिएशन को लिए एक इसमें ग्रीन वाली वैरायटी रहती है। इस पौधे में जो खास बात रहती है, क्यों इसको बॉन्जाई के लिए परफेक्ट माना जाता है, क्योंकि जैसे जैसे इस पौधे की आप ट्रिमिंग करते हैं, इसकी पत्तियों को काटना शुरू करते हैं, वैसे वैसे इसकी जो लीफ का साइज़ है वो बहुत छोटा होने लगता है। तो बॉन्जाई के लिए जो परफेक्ट रहता है वो छोटी लीफ वाला प्लांट रहता है, इसलिए ये परफेक्ट ऑप्शन है। दूसरा, ये बहुत हार्डी प्लांट है, एक ऐसा पौधा जो मामे बॉन्जाई के लिए बिल्कुल परफेक्ट रहता है, जिसका आप छोटा सा बॉन्जाई क्रिएट कर सकते हैं, वो ये ऑप्शन रहती है। तो अगर आपको मिल जाए आपके एरिया में, इसको प्रेमना को ग्रो कीजिएगा, इसकी ग्रीन वाली वैरायटी या इस तरह से वेरिएशन को लिए हुए वैरायटी। कटिंग से हालांकि ये इजीली प्रोपोगेट कर जाता है, आप इसकी कटिंग ला के भी इस पौधे को ग्रो कर सकते हैं। छोटे छोटे गमलों के लिए कम जगह के लिए अगली जो परफेक्ट ऑप्शन रहती है ये कोलियस का पौधा रहता है। कोलियस तो आप सब जानते ही हैं, वैसे ही बहुत ईजिली ग्रो कर जाता है। तो कोलियस पर तो मेरी ऑलरेडी वीडियो अवेलेबल है, इसके बारे में कुछ ज़्यादा बताने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। इसको आप ईजिली इस मौसम में कटिंग से प्रोपोगेट कर सकते हैं, बहुत आसानी के साथ ये कुछ एक दिन में ही ग्रो कर जाएगा।
नेक्स्ट जो ऑप्शन आती है दोस्तों, ये करिसा मैक्रोकार्पा की है। ये भी बहुत ईजिली नर्सरी पर मिल जाता है, कुछ इसको करौंदे के नाम से भी जानते हैं। ये एक फ्लावरिंग प्लांट की कैटेगरी में आता है और इसके फ्लावर्स में खुशबू भी रहती है। जो खास बात है ये देखिए, इसके छोटे छोटे जो प्लांट हैं बहुत ईजिली छोटे से गमलों में ग्रो कर जाते हैं। यहाँ पर जो मैंने इस्तेमाल किया ये केवल एक पाँच इंच का मिट्टी का गमला, और इन्हीं पाँच इंच के गमलों में देखिए इतने कितनी सुंदर सी जो शेप है वो डेवलप की है और कितना थिक जो इसका जो ट्रंक है वो बनने लगा है। तो आप इसकी तरफ देख सकते हैं, इसको ग्रो करना बहुत आसान रहता है, तेज़ धूप में आसानी से ग्रो कर जाता है और इस तरह से बहुत अच्छे से जो है ये पौधा फ्लावरिंग भी करता है। और इस लिस्ट के आखिर में जो ये पौधा आपके साथ शेयर कर रहा हूँ दोस्तों, ये मेरे फेवरेट पौधों की लिस्ट में से एक पौधा है। ये मिनी जेड, ड्वार्फ जेड या पोर्चुलाकारिया अफ्रा या एलिफेंट बुश का पौधा रहता है। इस तरह से इसको बहुत आसानी के साथ आप मामे बॉन्जाई में, छोटे बॉन्जाई में डेवलप कर सकते हैं। इसकी भी जो रूट्स हैं वो शैलो रहती हैं, बहुत आसानी के साथ ये पूरी धूप में ग्रो कर जाता है। तो इसकी कटिंग, प्रूनिंग, ट्रिमिंग जो है वो रेगुलर कीजिए, आपको इन पौधों में जो रिज़ल्ट है वो बहुत ही अच्छा मिलेगा। आपका मन खुश हो जाएगा इन पौधों को देखकर कुछ तीन चार साल की मेहनत के बाद। तो मेरी ऑलरेडी इन सभी पौधों को लेकर जो वीडियोज़ हैं वो अवेलेबल हैं। तो आज की इस छोटी सी वीडियो में इतना ही, जल्द ही मिलते हैं कुछ एक और पौधों के साथ, कुछ नए नामों के साथ। तब तक के लिए bye, happy gardening, take care.